नमस्कार दोस्तों, Technical Mahamey चैनल पर आपका स्वागत है। आज के video में हम आपको Chrome browser के हिस्ट्री को delete करना बताऊंगा। Chrome browser में आप जो भी सर्च करके देखते हैं वो सब हिस्ट्री में जाकर सेव हो जाता है। अगर आपका फ़ोन कोई भी व्यक्ति मांग लेता है और वो Chrome browser के हिस्ट्री में जाकर सब कुछ देख सकता है जो आप Chrome browser open करके देखे हैं। ऐसे में आप Chrome browser के हिस्ट्री को delete कर सकते हैं। अगर आप Chrome browser में कोई वेबसाइट ओपन करके फोटो या कुछ भी चीज़ देखा है, अगर आप भूल जाते हैं हम किस वेबसाइट से देखे हैं, ऐसे में आप Chrome browser के हिस्ट्री पर जाकर फिर से वही वेबसाइट ओपन कर सकते हैं। video में आगे बढ़ने से पहले अभी तक video को लाइक नहीं की हो तो video को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नए नए video को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए video शुरू करते हैं। आपको अपने फ़ोन में Chrome browser open कर लेना है। मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। दाहिने तरफ ऊपर देखिए यहाँ पर आपको थ्री डॉट दिखाई दे रहा होगा, इसी पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर देखिए आपको हिस्ट्री दिखाई दे रहा है, इसी पर आपको क्लिक कर देना होगा। आप जो भी Chrome browser पर सर्च करके देखे थे यहाँ पर देखिए पूरा शो हो रहा है। अगर आप भूल गए हैं मैंने कौन सा वेबसाइट ओपन करके फ़ोटो देखा था या कुछ भी चीज़ देखा था, तो ऐसे में आप यहाँ पर आकर उस वेबसाइट को देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए आप जो भी सर्च करके देखे रहेंगे सारी वेबसाइट का नाम यहाँ पर शो होता रहेगा। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर एक वेबसाइट ओपन करके दिखा दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने इस वेबसाइट से कुछ इमेज डाउनलोड किए थे। देखिए जैसे मैंने ये वेबसाइट ओपन किया, यहाँ पर देखिए वो सारा इमेज शो होने लगा है। इसी तरह से अगर आप भूल जाते हैं मैंने कौन सा वेबसाइट ओपन करके देखा था, तो आप ऐसे में हिस्ट्री से जाकर उस वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं। अब हम आपको हिस्ट्री delete करना बता देते हैं। हिस्ट्री delete करने के लिए देखिए यहाँ पर क्लियर ब्राउजिंग डाटा दिखाई दे रहा है, इसी पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए बेसिक और एडवांस दिखाई दे रहा है, आपको एडवांस पर क्लिक कर देना होगा। देखिए यहाँ पर browsing history, cookies and site data, cached image and file, इसके नीचे आपको मिल जाता है सेव पासवर्ड। अगर आप सेव पासवर्ड को delete करना चाहते हैं, मतलब अगर आप कुछ भी वेबसाइट पे पासवर्ड लगा कर रखे हैं, अगर आप उसे delete करना चाहते हैं आपको यहाँ से टिक कर देना होगा। अगर आप ऑटो फाइल फ्रॉम डाटा को delete करना चाहते हैं तो आपको इसे भी टिक कर देना होगा। अगर आप साइट सेटिंग को delete करना चाहते हैं तो आपको इसे भी टिक कर देना होगा। अगर आप जो सर्च करके देखें सिर्फ वही delete करना चाहते हैं तो आपको इसे अनटिक कर देना होगा। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पर browsing history, cookies and site data, cached image and file, इन सबको आपको delete कर देना होगा। यहाँ पर देखिए लास्ट 24 आवर्स दिखाई दे रहा है, इसी पर आपको क्लिक कर देना होगा। उसके बाद आपको यहाँ से ऑल टाइम सेट कर लेना होगा। delete करने के लिए दाहिने तरफ नीचे देखिए क्लियर डाटा दिखाई दे रहा है, इसी पर आपको क्लिक कर देना होगा। चलिए हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद आपको क्लियर पर क्लिक कर देना होगा।
जैसे आप क्लियर पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए क्लियरिंग ब्राउजिंग डाटा दिखाई दे रहा है। कुछ सेकंड में ये सब क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए हिस्ट्री पूरा डिलीट हो गया है। अब हम आपको फिर से ओपन करके दिखा दे रहे हैं डिलीट हुआ है कि नहीं। आपको थ्री डॉट पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद आपको हिस्ट्री में आ जाना होगा। यहाँ पर देखिए सब डिलीट हो गया। इसी तरह से आप Chrome browser के हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर जरूर करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि नए नए वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।